हमारे सभी दर्शकों को सादर प्रणाम, जय श्री कृष्ण। आज का हमारा विषय है कर्क राशि और कर्क लग्न का विवाह 2022 में कब होगा। यदि आपकी जन्म राशि कर्क राशि है, कुंडली में आपकी राशि कर्क राशि है, तो 2000 में कब योग है विवाह का, प्रयास करते हैं तो विवाह का रिश्ता पक्का हो जाएगा। दूसरी स्थिति, यदि आपका कर्क लग्न है, कर्क राशि नहीं है लेकिन कर्क लग्न है, तब भी कब योग है 2022 में, इस विषय को भी इस वीडियो के माध्यम से आप समझ सकते हैं। तीसरी और प्रमुख बात, कर्क लग्न में कुछ ऐसे योग यदि आपकी कुंडली में मैं बताऊंगा वैसे योग हैं, तब भी आप जान सकते हैं कि 2022 में कब कब विवाह हो सकता है। तो इस विषय को शुरू करने से पहले सबसे पहले यह जान लें, आज जो एक महत्वपूर्ण बात आपके सामने रखनी है वह यह है कि आखिर विवाह क्यों किया जाता है। आप भी अपनी राय अवश्य देवें। यदि आप भी इस विषय पर कुछ कहना चाहते हैं तो इस चैनल के माध्यम से अपनी राय देंगे तो अन्य लोग भी उन कमेंट्स को पढ़ेंगे, वे भी लाभान्वित होंगे और मैं भी लाभान्वित होऊंगा। हमारे यहाँ विवाह की परंपरा है, हमारी संस्कृति, हमारी परंपरा का एक हिस्सा है विवाह करना। और विवाह का सबसे बड़ा उद्देश्य यही है कि माता-पिता का जो ऋण है, संतान को जन्म दिया है तो अपनी जो रेस्पॉन्सिबिलिटी है उसको समाप्त करके और संतान को जो है उसको फ्री करना, और माता-पिता भी उससे, उस ऋण से फ्री होना चाहते हैं। संतान हुई है तो उसका विवाह भी कराना है, उसकी संतान भी अच्छी हो, ये सारी कामना माता-पिता करते हैं। लेकिन इसके पीछे उद्देश्य क्या है? उद्देश्य यह भी है कि हमारी जो वंश वृद्धि है होती रहे, आगे से आगे परंपरागत वंश चलता रहे, यह भी एक विषय है। दूसरा विषय यह भी है कि माता-पिता एक समय के बाद शरीर से कमज़ोर हो जाते हैं, वृद्ध हो जाते हैं, तो यदि पुत्र है या पुत्री भी है मान लीजिए, तो वह माता-पिता की सेवा करती है, मदद करती है, काम में हाथ हाथ बटाते हैं। लेकिन आज के समय में क्या ऐसा हो रहा है? यदि आप अपने घर पर ही देखते हैं, अपने बच्चे हैं, वे आपका हाथ अभी वर्तमान में, मान लीजिए आपकी लड़की है कुंवारी है या लड़का है कुंवारा है, तो घर के काम में कितनी उनकी मदद है उसको भी अवश्य देखें। फिर इसके बाद एक बहुत बड़ी स्थिति आज के समय में देखें, माता-पिता चाहते हैं कि उनकी संतान बहुत अच्छी शिक्षा ग्रहण करे, तो शिक्षा बहुत अच्छी होने के बाद बच्चे विदेशों में सेटल हो जाते हैं। कुछ कंडीशन ऐसी है वहाँ पर माता-पिता को भी साथ में ले जाते हैं, लेकिन अनेक परिस्थितियाँ ऐसी होती है कि माता-पिता अपने मातृभूमि में ही रहते हैं और संतान विदेश में रहती है। ऐसी स्थिति में बुढ़ापे में उनका सहारा बिल्कुल समाप्त हो जाता है।
तो पहली बात तो यह रही कि यदि आप संतान को जन्म दे रहे हैं और ऐसा सोच रहे हैं कि वो आपकी सेवा करेगी, तो आज के समय में ऐसी स्थितियाँ धीरे-धीरे कम होती जा रही है। अब दूसरी स्थिति है कि मान लीजिए बहू साथ में है, बेटा भी साथ में है या बेटी आसपास में ही रहती है, तब भी वे आपकी कितनी मदद कर रहे हैं, घरेलू कार्यों में कितना सहयोग कर रहे हैं, उसको भी देखना अति आवश्यक है। तो इन सारी बातों को आप कहाँ देखते हैं, कैसे समझते हैं, इसको आपकी क्या राय है, आप अवश्य देवें, क्योंकि आज के समय में माता-पिता और संतान दोनों में दूरियां हो गई है। मान लीजिए घर में बहू है तो बहू भी जॉब में है, बेटा भी जॉब में है, तो सुबह उठते ही वे अपने जॉब की तरफ बढ़ते हैं। तो घरेलू काम में बेटे की मदद, वैसे पति और पत्नी दोनों को आज के समय में दोनों कामकाजी हैं तो दोनों को हेल्प करनी चाहिए। ऐसा नहीं कि केवल पत्नी ही घर के काम करे, पति को भी चाहिए कि पत्नी की मदद करे, हो सके जितनी मदद पति को भी करनी चाहिए। तो इसके बारे में आपकी क्या राय है वह भी जानें। लेकिन मेरे पास बहुत से ऐसे माता-पिताओं के फ़ोन आते हैं, उनकी स्थिति बहुत ख़राब है, संतान बहुत दूर है और बुरे समय में संतान कभी फ़ोन पे बात कर ली बस, इसके अलावा सेवा वाली स्थिति या माता-पिता के दुख दर्द में उनके पास खड़ा रहना, ये वाली स्थिति बहुत कम हो चुकी है। तो इसको भी ज़रूर ध्यान में रखें। संतान के विवाह के चक्कर में ऐसा ना हो कि माता-पिता बहुत ज़्यादा बूढ़े हो जाएं और उन्होंने जीवन में ना तो कोई जगह देखी, जैसे पर्वत पर जाना, जैसे यात्राएं करना, धार्मिक स्थानों को देखना, दर्शन करना, घूमना फिरना, वो सारे काम अगर आपके रुक गए हैं और आपकी आयु अधिक हो चुकी है, आप वृद्ध हो चुके हैं, तो अब आपके हाथ पैर बिल्कुल काम नहीं करेंगे। आप कहीं घूमना चाहते हैं लेकिन घूम नहीं पाएंगे। तो समय रहते ही जब भी समय मिले जीवन का आनंद जरूर लेवें। कहीं यात्रा करना चाहते हैं तो युवा अवस्था में ही माता-पिता यात्रा कर लेवें। हो सकता है वृद्ध अवस्था में आपका शरीर उतना काम ना करे और फिर आप इच्छा भी करते हैं लेकिन नहीं जा पाते हैं और परिवार के बंधन में ही बंध जाते हैं। तो आप भी अपनी राय अवश्य देवें। कर्क राशि की बात करते हैं। कर्क राशि 2022 विवाह का योग। आपकी जन्म राशि कर्क है तो आपका जन्म पुनर्वसु नक्षत्र के चौथे चरण में हो सकता है, पुष्य नक्षत्र में आपका जन्म हो सकता है, आश्लेषा नक्षत्र में आपका जन्म हो सकता है, तभी आपकी कर्क राशि होगी। कर्क राशि वालों के लिए विवाह का शुभ समय, जो योग कारक समय अगर देखें तो 1 जनवरी से 13 अप्रैल 2022 का समय नहीं है। 1 जनवरी 22 से 13 अप्रैल 22 तक का समय कर्क राशि वालों के लिए शुभ नहीं है, योग कारक नहीं है। उसके बाद वाला समय जो है 13 अप्रैल 2022 से लेकर गोचर का गुरु मीन राशि पर आएगा तो आपकी राशि पर इसका शुभ प्रभाव पड़ेगा कर्क राशि पर।
ऐसी स्थिति में 13 अप्रैल 2022 से लेकर 31 दिसंबर 2022 तक का समय कर्क राशि वालों के लिए बहुत शुभ रहेगा। यदि माता-पिता या संतान भी तैयार है विवाह के लिए, थोड़ा सा प्रयास करेंगे, रिश्ता आ रहा है, देखेंगे ध्यान से, तो इस समय में विवाह का रिश्ता पक्का हो जाएगा, बल्कि यूँ कहें कि शादी भी मुहूर्त निकल जाएगा। दूसरी स्थिति कर्क लग्न की बात करें तो कर्क लग्न वालों के लिए भी यह समय काफ़ी अच्छा रहेगा। कौन सा? 13 अप्रैल 2022 से लेकर 31 दिसंबर 2022 तक का समय काफ़ी अच्छा रहेगा। तो ये साढ़े आठ महीने आपके लिए काफ़ी अच्छे रहेंगे। इससे पहले वाला समय 1 जनवरी 2022 से लेकर 13 अप्रैल 2022 तक का समय कर्क राशि वालों के लिए शुभ नहीं रहेगा। कर्क लग्न वालों के लिए भी यह समय शुभ नहीं रहेगा। कर्क लग्न है तब भी आपको 13 अप्रैल 2022 के बाद ही शुभ योग बनेंगे। अब कर्क लग्न यदि आपका है, कर्क लग्न का जहां राशि की बात करूं वहां राशि का संबंध है, जहां लग्न की बात करूं तो कर्क लग्न का सीधा संबंध है आपकी जो लग्न कुंडली है उसके प्रथम भाव में चार का अंक लिखा होगा डी वन चार्ट में, तभी आपका कर्क लग्न होगा। कर्क लग्न वाले अधिकतर उनका जो शारीरिक रंग रूप है काफ़ी सुंदर होता है। तो यदि आपका कर्क लग्न है तो इसमें एक विशेष बात और ध्यान से नोट कर लें, चाहे लड़का हो चाहे लड़की, दोनों के लिए है यह वीडियो। यदि कर्क लग्न है आपका तो आप अपनी कुंडली खोलें और देखें गुरु किस राशि पर लिखा हुआ है। यदि आपकी कुंडली में गुरु तीन सात ग्यारह या पाँच, तीन सात ग्यारह पाँच, इसका सीधा अर्थ है तीन का अर्थ है मिथुन, सात का अर्थ है तुला, ग्यारह का अर्थ है कुंभ राशि और पाँच का अर्थ है सिंह राशि। तो मिथुन, तुला, कुंभ और सिंह राशि पर आपकी कुंडली में गुरु लिखा हुआ है कुंडली के किसी भी भाव में, तो विवाह का योग एक जनवरी 22 से 13 अप्रैल 22 के बीच में भी बन सकता है। इस समय को भी आप ले सकते हैं, इस समय में कोशिश करते हैं तब यह समय भी लाभकारी रहता है। लेकिन दूसरी स्थिति, यदि आपका कर्क लग्न है और तीन सात ग्यारह पाँच इन अंकों पर गुरु आपकी कुंडली में लिखा हुआ नहीं है और यदि चार आठ बारह या छः, ध्यान से सुने, कर्क वृश्चिक मीन या कन्या राशि का गुरु है आपकी कुंडली में किसी भी भाव में, चार चार पर हो लिखा हुआ गुरु हो, चाहे आठ पर लिखा हो, चाहे बारह पर लिखा हो, चाहे छः नंबर पर लिखा हो, ऐसी स्थिति में तेरह अप्रैल 2022 से लेकर 31 दिसंबर 2022 तक का समय आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। तो यह छोटी सी जानकारी थी, इसको आप चाहें तो नोट कर सकते हैं। कर्क राशि वालों के लिए 2022 काफ़ी लंबा पीरियड अच्छा रहेगा, उसमें प्रयास करेंगे तो सफलता मिलेगी। और इस वीडियो को आप शेयर करेंगे तो अन्य कर्क राशि वाले, कर्क लग्न वाले वे भी लाभान्वित अवश्य होंगे। थोड़ा सा प्रयास करेंगे तभी सफलता मिलेगी। हर काम में प्रयास करना होता है। और अनेक कुंडलियों में हमने देखा है कि सप्तम भाव में शनि बैठा हुआ है जन्म के समय का, या सप्तम भाव पर शनि के साथ साथ राहु की भी दृष्टि है, शनि है लेकिन राहु की भी दृष्टि है। सप्तम भाव में अन्य कोई ग्रह बैठा हुआ है, उसकी स्थिति भी ठीक नहीं है, तो समस्याएं और ज़्यादा बढ़ जाती है, विवाह में देरी होती है। जैसे गुरु है सप्तम भाव में अकेला मकर राशि पर, तब भी विवाह में देरी होती है। तो ये योग जो है बता रहा हूँ, लेकिन ये स्थितियाँ भी देखनी अति आवश्यक है, इनके उपाय करने भी बहुत ज़रूरी है। यदि सप्तम भाव पीड़ित है, भाव का स्वामी पीड़ित है, सप्तम भाव का कारक अगर पीड़ित अवस्था में है, तो ऐसी स्थिति में विवाह में देरी होती है, योग आते हैं लेकिन उनमें काम नहीं हो पाता है, उनके उपाय करने होते हैं। और यह जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद। जय श्री कृष्णा।